दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाला है क्योंकि आज हम SUMIF formula की बात कर रहे हैं। अगर आप जॉब में हैं या फिर स्टूडेंट हैं या फिर अपने पर्सनल कामों के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो SUMIF formula आज हम डिटेल्स में बताएंगे और ये आपके बहुत काम आएंगे। तो सम का मतलब तो आप जानते होंगे, सम फार्मूला जोड़ने का काम करता है और इसमें जैसे ही इफ़ लगा तो यहाँ पर कंडीशन आ गया। तो कंडीशन के आधार पर अगर हमें अगर हमें जोड़ना हो तब हम SUMIF फार्मूले का यूज़ करते हैं। उसके लिए हम सबसे पहला जो एग्जाम्पल लिए हम यहाँ पर, तो यहाँ पर सीरियल नंबर, आइटम नेम और कुछ अमाउंट दिया हुआ है। अगर हमें नॉर्मल सभी को जोड़ना होता तो हम यहाँ पर सम फार्मूला लगा लेते और यहाँ पर इन सभी का टोटल अमाउंट निकल के आ जाता। लेकिन हमें कंडीशन के आधार पर कंडीशन के आधार पर टोटल करना है। जैसे एग्जांपल के साथ यहाँ पर कीबोर्ड, माउस और एस एम पी एस, यहाँ पर तीन प्रोडक्ट लिया गया है और इन तीन प्रोडक्ट का यहाँ पर अमाउंट दिया हुआ है और हमें इसमें से सिर्फ कीबोर्ड का अगर टोटल करना है तो वहाँ पर SUMIF formula काम करेगा। तो कैसे लगाएंगे, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले टाइप करेंगे equal to sum if, bracket open करेंगे। यहाँ पर तीन आर्ग्यूमेंट आता है। सबसे पहला आर्ग्यूमेंट रेंज, दूसरा आर्ग्यूमेंट आता है क्राइटेरिया और तीसरा आर्ग्यूमेंट सम रेंज। तो सबसे पहले समझते हैं रेंज क्या होता है। रेंज वो जगह, वो लोकेशन जहाँ पर हम क्राइटेरिया को ढूंढेंगे। क्राइटेरिया मतलब जो कंडीशन दिया गया है, जैसे हमें कहा गया है कि कीबोर्ड का टोटल अमाउंट निकालना है तो कीबोर्ड हमारा क्राइटेरिया हो गया और कीबोर्ड जहां पर जिस फील्ड में टाइप किया गया होगा वो हमारा रेंज हो गया। तो सबसे पहले हम आइटम नेम वाले फील्ड में आएंगे, यहाँ से इस पूरे रेंज को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर कॉमा लगाएंगे। जैसे ही कॉमा लगाएंगे तो क्राइटेरिया हाईलाइट होगा। अब हमें यहाँ पर क्राइटेरिया देना है, तो क्राइटेरिया क्या होगा, कीबोर्ड टाइप करना है। अब जब भी हम फार्मूला के अंदर में टेक्स्ट को टाइप करते हैं तो वहाँ पर डबल कोट के अंदर में टाइप करते हैं। तो शिफ्ट के साथ में डबल कोट प्रेस करेंगे और टाइप करेंगे कीबोर्ड। कीबोर्ड टाइप करने के बाद फिर से डबल कोट क्लोज करेंगे, कॉमा लगाएंगे। अब सम रेंज का आर्ग्यूमेंट देना है, तो सम रेंज जिस अमाउंट का टोटल करना है उसका रेंज दे देना है। तो सिंपल सा हम इस रेंज को सेलेक्ट करेंगे, शिफ्ट के साथ में ब्रैकेट क्लोज करेंगे और जैसे एंटर करेंगे तो यहाँ पर टोटल कीबोर्ड का अमाउंट निकल के आ जाएगा। जितना भी कीबोर्ड है उन सभी का अमाउंट यहाँ पर आपको टोटल मिल जाएगा। इसी तरह से हमें माउस का अगर निकालना है तो फिर से टाइप करेंगे equal to sum if, bracket open करेंगे। सबसे पहले आइटम नेम वाले इस पूरे रेंज को सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे और फिर से क्राइटेरिया में हम डबल कोट के अंदर में माउस टाइप करेंगे, डबल कोट क्लोज करेंगे, कॉमा लगाएंगे और यहाँ पर सम का रेंज देंगे। अमाउंट वाला ये जो पूरा फील्ड है इस पूरे रेंज को सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर करेंगे तो यहाँ पर माउस का टोटल अमाउंट निकल के आ जाएगा। अब इससे हट के थोड़ा इससे आसान वाला एग्जाम्पल समझते हैं। तो चलते हैं अगले शीट में। हमने यहाँ पर उन्हीं तीनों आइटम का अलग-अलग जो है नाम, अलग-अलग फील्ड बना लिया है और हमें यहाँ पर टोटल कीबोर्ड का कीबोर्ड का टोटल अमाउंट यहाँ पर चाहिए, माउस का टोटल अमाउंट यहाँ पर और एस एम पी एस का टोटल अमाउंट यहाँ पर चाहिए। तो हम एक बार फार्मूला लगाएंगे और यहाँ पर तीनों में ऑटोमेटिक तीनों का टोटल निकल के आ जाएगा। तो सबसे पहले फील्ड में कर्सर रखेंगे, टाइप करेंगे equal to sum if, bracket open करेंगे, यहाँ पर भी रेंज देना है तो रेंज आइटम नेम वाला जो पूरा फील्ड है इस रेंज को सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे और क्राइटेरिया इस बार हम डबल कोट में नहीं डालेंगे क्योंकि क्राइटेरिया यहाँ पर टाइप किया गया है। इन्हीं तीनों आइटम का हमें टोटल अमाउंट निकालना है। तो पहला जो सेल है इस सेल को सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे और उसके बाद सम रेंज देंगे। अब इसके बाद ब्रैकेट क्लोज करने के बाद एंटर करेंगे तो इस फॉर्मूले को ड्रैग करना होगा, तभी माउस और एस एम पी एस का भी टोटल अमाउंट निकल के आ जाएगा। तो उसमें रेंज जो है वो रेंज नीचे आ जाएगा और सम रेंज नीचे आ जाएगा। इसके लिए हम रेंज को पहले फिक्स करेंगे, तो रेंज वाले इस रेंज को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर इस तरह से सेलेक्ट करेंगे और कीबोर्ड से बस एफ फोर बटन दबा देंगे। फिर उसके बाद सम रेंज वाले इस फील्ड को इस तरह से सेलेक्ट करेंगे और कीबोर्ड से एफ फोर बटन दबा देंगे तो आपका रो और कॉलम दोनों लॉक हो जाएगा। तो यहाँ पर रेंज भी और सम रेंज भी लॉक हो गया है। अब जैसे ही एंटर करेंगे तो यहाँ पर कीबोर्ड का टोटल अमाउंट निकल के आ गया। अब इसे इस तरह से ड्रैग कर देंगे तो कीबोर्ड का टोटल अमाउंट, माउस का टोटल अमाउंट और एस एम पी एस का टोटल अमाउंट इस तरह से आसानी से निकल के आ जाएगा। तो चलते हैं फिर से नेक्स्ट एग्जाम्पल के लिए आगे बढ़ते हैं तीसरे शीट में, और यहाँ पर हमने उसी टेबल में एक और पेमेंट मोड ऐड कर दिया है बीच में। तो दोस्तों यहाँ पर हमें कैश और ऑफलाइन पेमेंट रिसीव हुआ है, तो अब हमें यहाँ पर निकालना है कि टोटल कैश कितना पेमेंट आया है और टोटल ऑनलाइन से कितना पेमेंट आया है। तो हम यहाँ पर अब हम टाइप नहीं करेंगे कैश और ऑनलाइन, उसके लिए हम ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाएंगे। तो सबसे पहले डेटा टैब में आएंगे, यहाँ से डाटा वैलिडेशन पे आएंगे और उसके बाद यहाँ से एनी वैल्यू के जगह पे लिस्ट को सेलेक्ट करेंगे। लिस्ट को सेलेक्ट करने के बाद सोर्स में अब हमें टाइप करना है, दोनों मोड टाइप कर देंगे। जैसे एक मोड है कैश, कॉमा लगाएंगे, स्पेस देके ऑनलाइन टाइप करेंगे। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ पर ड्रॉप डाउन बनके तैयार हो जाएगा कैश और ऑनलाइन। तो किसी एक को सेलेक्ट करते हैं। अब हम यहाँ पर फार्मूला टाइप करेंगे, फिर से टाइप करेंगे equal to sum if, bracket open करेंगे और सबसे पहले रेंज देना है तो रेंज इस बार पेमेंट मोड हो जाएगा। इस पूरे रेंज को सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे, उसके बाद क्राइटेरिया में इस फील्ड को सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे और उसके बाद सम रेंज को जैसे ही सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करके जैसे एंटर करेंगे, यहाँ पर कैश में कितना पेमेंट आया है वो टोटल अमाउंट पता चल रहा है। उसके बाद यहाँ से जैसे ही सेलेक्ट करेंगे ऑनलाइन, तो ऑनलाइन कितना रिसीव हुआ है वो सारा ऑटोमेटिक पता चल जाएगा। उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचती रहे।